नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari news. Bharat देश आज 75वें गणतंत्र दिवस के जश्न में डूबा हुआ है। गणतंत्र दिवस पर जगह-जगह झंडारोहण कार्यक्रम आयोजित किए गए। बात राजस्थान की हो तो यहाँ पर भी पूरे प्रदेश गणतंत्र दिवस समारोह के जश्न में डूबा हुआ था। 75वें गणतंत्र दिवस के मौके पर राजधानी जयपुर में बीजेपी की ओर से ध्वजारोहण कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां सीएम भजनलाल ने तिरंगा फहराया। इस दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, सांसद रामचंद्र बैरवा, विधायक गोपाल शर्मा, उनके साथ राघव शर्मा समेत प्रमुख नेता मौजूद रहे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के सपने को साकार होने पर भी खुशी जताई। वहीं दूसरी ओर गणतंत्र दिवस के मौके पर पीसीसी में झंडारोहण करवाया गया। उसके साथ ही पीसीसी में पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने ध्वजारोहण किया। इस दौरान कांग्रेस के नेताओं के साथ तमाम कार्यकर्ता और पदाधिकारी मौजूद रहे। इस दौरान पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने भाजपा सरकार को आड़े हाथों लेते हुए राहुल गांधी की न्याय यात्रा पर परेशान करने पर जमकर निशाना साधा। साथ ही बीजेपी पर लोकतंत्र की हत्या के आरोप भी लगाए। वहीं भाजपा और कांग्रेस की ओर से बड़ी चौपड़ पर ध्वजारोहण किया गया। भाजपा के कार्यकर्ता में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी सहित कई विधायक और नेता मौजूद रहे। वहीं कांग्रेस की ओर से बड़ी चौपट पर झंडारोहण पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने किया। गणतंत्र दिवस का मुख्य समारोह जयपुर के एसएमएस स्टेडियम में आयोजित किया गया था। स्टेडियम में कार्यकर्ता में पहले राज्यपाल कलराज मिश्रा और मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने अमर जवान ज्योति पर शहीदों को नमन किया। इसके बाद मुख्य समारोह में राज्यपाल कलराज मिश्रा ने झंडारोहण के बाद परेड को सलामी दी। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां कलाकारों ने लोक संस्कृति से लोगों को रूबरू करवाया। The Nagari news परिवार की ओर से ज्योति नगर स्थित कार्यालय में गणतंत्र दिवस पर झंडारोहण किया गया। जयपुर स्थित प्रधान कार्यालय में ग्रुप एडिटर ललित शर्मा ने झंडारोहण किया। इस दौरान संस्थान का पूरा स्टाफ भी वहां मौजूद था। ग्रुप एडिटर ने चैनल के सभी स्टाफ को लड्डू खिलाकर मुंह मीठा करवाया और उन्हें ढेर सारी बधाई दी गणतंत्र दिवस की।